नमस्कार आप देख रहे हैं Don't Be Blind India दोस्तो एक बड़ी खबर आ रही है सेना पर मुख का एलान पूर्वी लद्दाख ही नहीं LAC पर भी किसी भी चुनोती से निपटने के लिए हमारी सेना है तैयार पूर्वी लद्दाख में कई महिनों से जारी भारत चीन सीमा विवाद के बीच आर्मी चीफ मनोज मुकुंद नर्वणे ने बड़ा एलान किया है आर्मी चीफ नर्वणे ने कहा है कि भारती सेना केवल पूर्वी लद्दाख ही नहीं बलकि पूरी लद्दाख में कई महिनों से जारी भारत चीन सीमा विवाद के बीच आर्मी चीफ जनरल मनोज मुकुंद नर्वणे का एलान बहुत बड़ा है आर्मी चीफ नर्वणे ने कहा है कि भारती सेना केवल पूरी लद्दाख नहीं बलकि हर जगे पर पूरी तरह से निगरानी बनाये हुए है जनरल मनोज नर्वणे ने आज प्रेस कॉनफरेंस में बताया कि लद्दाख में टकराओं के मोर्चों पर इस्थिती नई बदली है उन्होंने कहा कुछ सैनिक पिछले इलाकों से सैनिकों को कुछ कम किया है सरकार का निर्दे साफ है हम अपने मोर्चे पर डटे रहेंगे चाहे सरदी हो या फिर गर्मी बाच्चित के जरिये समधान निकले इसका पर्यास होगा लेकिन समधान पार स्पिर सुक्षा के अधार पर ही होगा जनरल नर्डवले ने कहा है कि चीन के मुवमेंट को हम लगातार मॉनिटरिंग कर रहे थें लेकिन उन्हें फर्स्ट मुवर एडवांटेश था तो कुल मिला कर आपको बता दे कि हमारे जो सैनिक है जो कि इस टाइम पर LSE और साथी तमाम बॉर्डर पर उपस्तित है वो पूरी तरह से तयार हैं किसी भी सिचुएसन से निपटने के लिए इसलिए देशवासियों को बिल्कुल भी घबलाने की जोड़त नहीं है